दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कभी कभार हमारे हाथ के बाल यानी रोंगटे खड़े क्यों हो जाते हैं? क्यों कुछ देर पानी में हाथ या पैर डालने से ऐसी सिलवटें आ जाती हैं? आखिर हमारी उंगलियों में सफेद दाग क्यों होता है? और जब छोटे बच्चे रोते हैं तो उनकी आंखों में से आंसू क्यों नहीं आते? ऐसी ही इंटरेस्टिंग knowledge जानेंगे, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नंबर वन, दोस्तों आपने कभी ना कभी किसी की उंगलियों पर यह सफेद दाग तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये कुछ लोगों की उंगलियों पर ही क्यों होते हैं? दरअसल आपकी उंगलियों में सफेद दाग आयरन, कैल्शियम और मिनरल्स की कमी के कारण होता है। हमारी बॉडी और माइंड का कनेक्शन इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि अगर हमारी बॉडी में कोई भी बीमारी होती है तो उसके दाग हमें बहुत ही जल्द दिखने लग जाते हैं। जैसे कि आयरन, कैल्शियम और मिनरल्स की कमी के कारण ये सफेद दाग दिखने लग जाता है। नंबर टू, साइंटिस्टों के अकॉर्डिंग जो लोग लेफ्ट हैंडेड होते हैं यानी जो अपना सारा काम उल्टे हाथ से करते हैं, वो लोग लगभग नौ महीने कम जीते हैं उन लोगों से जो अपना सारा काम सीधे हाथ से करते हैं। ऐसा इसलिए माना जाता है क्योंकि इस दुनिया में ज्यादातर चीजें राइट हैंडेड लोगों ने ही बनाई हैं, जिसके कारण लेफ्ट हैंडेड लोगों को बहुत सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। नंबर थ्री, आपको पता होगा कि हमारा दिमाग ही हमारी पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सर्जरी के टाइम हमारे दिमाग को आधा करके अलग रखा जा सकता है? और सबसे अच्छी बात यह है कि इससे हमारे दिमाग पर कोई भी असर नहीं होगा एंड हमारा ब्रेन चालीस की उम्र तक बढ़ता रहता है। नंबर फोर, हमारे होंठ पूरे शरीर में सबसे सेंसिटिव पार्ट होते हैं। वहीं हमारे होठों के पीछे एक मैसीटर नाम की मसल्स होती है जो हमें खाना चबाने में मदद करती है और ये मसल्स इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि ये नब्बे किलो तक के वजन को भी उठा सकती है। नंबर फाइव, दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि जिन लोगों को कैंसर की बीमारी होती है वो अपने बालों को क्यों कटा लेते हैं? एक्चुअली वो लोग खुद ऐसा नहीं करवाते हैं। दरअसल कैंसर का इलाज करने के लिए कीमोथेरेपी का यूज किया जाता है, जिसके साइड इफेक्ट से इंसान के बाल गिरने लगते हैं। वैसे एक हेल्दी इंसान के बाल हर रोज zero point zero three metre तक ग्रो करते हैं। नंबर सिक्स, दोस्तों जब एक बच्चा पैदा होता है तो उसके शरीर में एक टप के बराबर खून होता है और वो अपने आंसुओं को नहीं बहा सकता। और दोस्तों क्या आपको पता है कि इंसान के नाक और कान पैदा होने से मरने तक बढ़ते रहते हैं, इसी कारण इंसान का चेहरा बदलता रहता है। नंबर सेवन, आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि जब आप लंबे समय तक पानी में रहते हैं तो आपके हाथ और पैरों में कुछ इस तरीके की सिलवटें पड़ने लगती हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इनका कोई फायदा होता है या नुकसान? यू के की यूनिवर्सिटी में साइंटिस्टों ने रिसर्च करके ये बताया कि ये सिलवटें असल में बहुत ही काम की होती हैं। जब हमारे हाथ या पैर गीले होते हैं तो ये सिलवटें हमें चीजों को पकड़ने में मदद करती हैं। अगर ये सिलवटें ना हो तो हम चीजों को आसानी से पकड़ भी नहीं पाएंगे। नंबर एट, दोस्तों कुछ सिचुएशन में हमारे हाथ के बाल यानी रोंगटे खड़े क्यों हो जाते हैं? जब आप कोई डरावनी फिल्म देख रहे होते हैं या किसी पार्टी में बहुत ही ज्यादा शोर हो रहा होता है, ऐसी सभी सिचुएशंस में हमारी बॉडी में एड्रेनलिन नाम का हार्मोन रिलीज होने लगता है और जब ये ज्यादा तेजी से रिलीज होते हैं तो हमारे हाथ के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कुछ ह्यूमन बॉडी से जुड़े अमेजिंग फैक्ट। और अगर आप फ्यूचर में ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे Instagram पर फॉलो कर लो, link on the description and comment box.